छोटे छोटे बच्चो कैसे हो आपको पता है कि जब भी हम कोई काम करना हो तो सारे काम हम अपने आप नहीं करते हैं ना कुछ कुछ काम हमें किसी किसी से करवाने भी पड़ते हैं जैसे जब हम विमार हो जाते हैं तो क्या हम दवाई अपने आप ले लेते हैं नहीं ना और जब हम बड़े होते हैं, स्कूल जाने लायक होते हैं, तो क्या हम घर में पढ़ लेते हैं? नहीं ना, तो हमें स्कूल जाना पड़ता है, स्कूल में हमें कौन पढ़ाता है? टीचर, और जब हमें कपड़ा सिल्वाना होता है, सूर सिल्वाना है, या पैंट शोर सिल्वानी ह हैं तब भी हमें टेलर की जरूरत पड़ती है और जब हमें कोई लेटर होता या लेटर भेजना होता है तो वह ने लाता है और में अपने हमें अपने बाल कटवाने होते हैं, पापा को तो रो हर महीने कटवाने होते हैं, तो क्या पापा गर पे बाल काटते हैं? नहीं काटते हैं, तो कौन काटता है पापा के बाल? बारबर, है ना? चलिए तो ये जो लोग हैं, ये देखिए सारे जो तस्वीर में हमें दीख रहे हैं ये सारे लोग हमारी help करते हैं आज हम पढ़ेंगे people who help us वो yolोग जो हमारी मदद करते हैं चलिए आज हम इनके बारे में पढ़ते हैं सबसे पहले हैं हमारी प्यारी-प्यारी टीचर है ना जिस से मैं पढ़ाती है मैं आपको पढ़ाती हूँ, मैं पढ़ाती हूँ, तब ही तो आपको पढ़ना भी आता है, तो यह है टीचर, कैसे पता चलेगा आपको टीचर, देखो टीचर के हाथ में बुक है, और उसके पीछे ब्लैक पूर्ड है, जिस पर वो लिखती है, दूसरा है, यह डॉक्टर, ज कोट पहनता है, और पेशेंट को चेक करता है, स्टेथोसकोप से, और फिर दवाई देता है, इसे बोलते हैं, डॉक्टर, यह डॉक्टर है, है ना, थर्ड नमबर पर है, नर्स, नर्स की क्या पहचान है, यह स्कर्ट पहनती है, फ्रॉक, वाइट कलर की, और सिर पर कैप हो मिलानिया नहीं हमेशा नहीं होता कभी वो पत्ती भी बानती हैं कभी मोद थेर्मा मेंटर से बुखार देखती हैं वो पेशेंट की सेवा किर इनको बोलते हैं नर्स नर्सिंग करती हुआ् ये ठीक है इसके बाद है अलग आ आल dull tip मतलब कपड़े immunity करती है तो ये है टेलर, जब कोई कपड़ा सिलवाना होता है, पैंट्शर्ट या कोई भी सिल्वाना होता है, तो वो टेलर सिलता है, राइट, इसके बाद है ये लेटर लाने वाले पोस्ट मैन, और ये है, देखो क्या कर रहा है, गार्डन है, green green, full खिले हुए है, और कुर्ता पहन मेटे काम करता है कभी खुदाई करता है कभी पानी देता है बगीचे में तो यह है गारडनर गार्डन से गार्डनर क्या है ये? गार्डनर ओके नेक्स चलते हैं ये है पोल्टर ये तो आपने अभी नहीं देखा होगा कभी जब आप कभी रेल्वे स्टेशन जाओगे और आपके पास बहुत सारा सामान होगा आपसे वो समान नहीं उठाया जा रहा होगा तब आप पोल्टर को बोलोगे कि प्लीज केरी माई लगेज है न? तो वो आपका समान उठा लेगा ये है पोल्टर मीज कुली पोल्टर ठीक है? ये हमारा समान उठाकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर रख देता है ट्रेन में रखना हो या बस में चड़ाना हो तो ये हमारा काम करता हो सबसे इंपोर्टेंट ये देखिए बार-बर जो बालों की कटिंग करता है आप लोगों की भी तो कटिंग होती है न? चोटे-चोटे यह देखिए इसके आसपस जूते पड़े हैं, चपल पड़े हैं, हाथ में हाथ होड़ी है और यह जूतों यह चमड़ा काटने का उजार है और फिर कर क्या रहा है यह जूते ठीक कर रहा है तो यह कौन है? यह है कोबलर, कोबलर, मैंड माई शूस यह कौबलर है और जूते ठीक करता है नेक्स्ट है, यह देखिए, ब्रश है इसके हाथ में और बोर्ड पर पेंटिंग कर रहा है यह है पेंटर, जैसे आप ड्रॉइंग बनाते हैं वैसे ही पेंटर जो है, वो पेंटिंग करता है पेंटर, पेंट सोलेक और यह टैप है बात्रूम में टैप खराब हो गई है और यह आया है टैप पूर ठीक करने हैं यह कौन है, प्लमबर कौन है यह, प्लमबर राइट, नेक्स्ट चलते हैं, यह है कार पेंटर, यह है कार पेंटर, कार पेंटर क्या कर रहा है यह तो लकड़ी का काम कर रहा है लकड़ी की कटिंग करता है फिर दर्वाजे बनाता है, खिड़की बनाता है और इसको कहते हैं, हम कार पेंटर, राइट चलिए, इसके बाद फिर हम चलते हैं प्लिसमेन क्या करता है प्लिसमेन रास्ते से ट्रैफिक सही करता है ट्रैफिक को बताता है कि उसे कैसे चलना है और अगर कोई चोर आ जाए तो कोई पॉकेट मारकर चला जाए तो उस चोर को भी पकड़ता है प्लिसमेन अच्छा आदमी होता है और ये है ड्राइवर ड्राइ के लिए ड्राइबर को आपके स्कूल की वैन भी कौन चलाता है ड्राइवर है नाrd नेक्स लास्ट उन है ये पानी है तलाव के पास खड़ा है और कपड़ों को हाथ में उठाए हुए होगे है और सामने एक पत्थर है इस पत्थर पर ये कपड़ों को पटकता है और फिर कपड़े धोकर यहां सुखा भी देता है ये कौन है वाशर मैन क्या बोलते हैं इसे वाशर मैन तो आज हमने पड़े people who help us आपको सब की पहचान होगी एक बार repeat करेंगे सबी teacher, doctor, nurse, tailor, postman, gardener, porter, barber, cobbler, painter, plumber, carpenter, policeman, driver, washerman, आप भी इनको पढ़ियेगा, have a nice day